हे दोस्तों, वेल आज के वीडियो में लोग क्या सीखने वाले हैं, तुम जहाँ कहीं भी जाओगे मुझे वहाँ पाओगे, तुम जहाँ कहीं भी रह रहे हो मैं तुम्हें ढूंढ लूँगा, तुम जहाँ भी जाओगे मैं तुम्हारा पीछा करूँगा, वह जहाँ भी था वह कुशल था। हे दोस्तों, जब आप कहते हैं जहाँ कहीं भी या जहाँ भी, जहाँ भी या जहाँ कहीं भी, इसके लिए वर्ड हम लोग यूज करते हैं वेयर एवर या वेयर सो एवर। तो वेयर एवर और वेयर सो एवर में क्या डिफरेंस है? जब आप अपने बॉस को लेटर राइट करते हैं या प्रिंसिपल के लिए कोई एप्लीकेशन लिखना हो तो फॉर्मल इंग्लिश में हम लोग यूज करते हैं वेयर सो एवर। किसका यूज करेंगे? वेयर सो एवर। और इनफॉर्मल इंग्लिश में, बातचीत में हम अपने डेली लाइफ में जो भी बोलते हैं वहाँ पर हम लोग यूज करते हैं वेयर एवर। क्या यूज करेंगे? वेयर एवर। तो सेंटेंस में किस तरह से बनाएंगे आइए देख लेते हैं। तुम जहाँ कहीं भी जाओगे मुझे वहाँ पाओगे। वेल इस सेंटेंस के लिए कहेंगे wherever you go you will find me there, wherever you go you will find me there. Next sentence, तुम जहाँ कहीं भी रह रहे हो मैं तुम्हें ढूंढ लूँगा। Wherever you are living I look for you, wherever you are living I look for you. अब लुक फॉर के जगह हम लोग फाइंड भी कर सकते हैं, wherever you are living I find you. Next sentence, तुम जहाँ भी जाओगे या तुम जहाँ कहीं भी जाओगे मैं तुम्हारा पीछा करूँगा। Wherever you go I will follow you, wherever you go I will follow you. Next sentence, वह जहाँ भी था, वह जहाँ भी था वह कुशल था। इस सेंटेंस के लिए कहेंगे wherever he was he was good, wherever he was he was good. जब भी किसी एक सेंटेंस में कोई नाउन या प्रोनाउन रिपीट हो रहा हो तो हम लोग उसको वन टाइम ही राइट करते हैं। ये एडवांस इंग्लिश में करेक्ट माना जाता है। तो इस सेंटेंस के लिए हम लोग कह सकते हैं wherever he was was good, wherever he was was good. Well आइए अब देखते हैं दूसरा यूज, जो भी या जो कुछ भी। जो कुछ भी तुम्हारे पास है मुझे दे दो, जो कुछ भी तुम्हारे पास है मेरा है, जो कुछ भी वो कर रही है ठीक नहीं है, जो कुछ भी टीचर कह रहे हैं हंड्रेड परसेंट सही है, जो कुछ भी तुम्हें चाहिए एक बार बोल के तो देखो या एक बार बोलो तो सही। हे दोस्तों, this is Mukesh. Well today in this video we are going to learn this type of sentences as you can see on the screen. आइए हम लोग जानते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो भी या जो कुछ भी, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वेल, इसको इंग्लिश में बोलते हैं वॉट एवर या वॉट सो एवर। वेल डियर दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं वॉट एवर या वॉट सो एवर में क्या डिफरेंस है, दोनों में क्या अंतर है। ये दोनों वर्ड इंटरचेंजेबल है। इट मीन दैट एक वर्ड के जगह आप दूसरे वर्ड का यूज कर सकते हैं, बट थोड़ा सा डिफरेंस है। यदि आप फॉर्मल इंग्लिश में, यदि फॉर्मल इंग्लिश की बात करें तो वहाँ पर यूज करना पड़ता है हम लोग को व्हाटसोएवर। अपने से बड़े को रिस्पेक्ट देने के लिए या अपने बॉस के सामने या कभी स्कूल में एप्लीकेशन या लेटर लिखते समय हम लोग वर्ड यूज करेंगे व्हाटसोएवर, जो भी या जो भी के लिए। जनरली लोग जो हैं व्हाटएवर का यूज ज़्यादा करते हैं Spoken में। आइए हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे, दोनों का यूज कर लेते हैं। गॉट इट? और सेंटेंस कैसे बनेगा, सबसे पहले राइट करेंगे व्हाटएवर या व्हाटसोएवर में से कोई एक, और उसके बाद राइट करेंगे सेंटेंस, और सेंटेंस जिस भी टेंस में होगा उसको उसी टेंस के अकॉर्डिंग टू उसको बना देंगे। वेल, यहाँ पर याद रखने वाली बात है, यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं, यहाँ पर हम लोग को बता रहे हैं किसी को जो कुछ भी, जिस तरह एग्जांपल लेते हैं, जो कुछ भी तुम्हारे पास है मुझे दे दो। यहाँ पर क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं जो भी, जो कुछ भी है तुम्हारे पास क्या है, क्या कुछ है। यहाँ पर तुम्हारे पास जो कुछ भी है मुझे दे दो, तो आंसर करते हैं। इसीलिए यहाँ पर वट एवर को राइट करने के बाद जनरली सेंटेंस को ट्रांसलेट कर देंगे। गॉट इट? तो सेंटेंस हमारा है जो कुछ भी तुम्हारे पास है मुझे दे दो, तो give me whatever you have, give me whatever you have. इसको हम लोग बाद में भी कर सकते हैं, whatever you have please give me, please नहीं लगाएंगे, उसको ज़बरदस्ती मांगेंगे तो गिव मी, यदि प्लीज़ लगा के बोलेंगे तो मतलब उससे रिक्वेस्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, जो कुछ भी तुम्हारे पास है मेरा है, whatever you have is mine, whatever you have is mine. Next sentence, जो कुछ भी वह कर रही है ठीक नहीं है। वेल, इस सेंटेंस के लिए कहेंगे whatever she is doing is not good, whatever she is doing is not fair. यहाँ पर फेयर भी लगा सकते हैं, गुड भी लगा सकते हैं, राइट भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, जो कुछ भी तुम्हें चाहिए एक बार बोलो तो सही, या एक बार बोल के तो देखो। वेल, इस सेंटेंस के लिए कहेंगे whatever you want try to speak once, whatever you want try to speak once. तो वट एवर यू वांट का मतलब होता है जो कुछ भी तुम्हें चाहिए, एक बार बोलो तो सही, try to speak once. Well दोस्तों, यहाँ पर एक सेंटेंस आपको दिख रहा होगा, जो कुछ भी टीचर कह रहे हैं 100% सही है। वेल, इस सेंटेंस को राइट कीजिए कमेंट बॉक्स में, यदि आप कोई गलती करेंगे तो मैं आप लोग को बता दूंगा। हे दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी, यदि अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए, साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। हे दोस्तों, वेल आज के वीडियो में हम लोग क्या सीखने वाले हैं, आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे कुल मिलाकर। जब भी आप कहते हैं ना कुल मिलाकर तुम पागल हो, कुल मिलाकर उसकी परिस्थिति में काफ़ी सुधार है। Let me give you a situation to make you understand better. Suppose that हम लोग कहीं घूमने गए हैं, ठीक है, और वहाँ पर बारिश हो गई, फिर भी या उसके बावजूद भी हमने वहाँ पर काफ़ी अच्छा समय बिताया। इट मीन दैट हमने जो वहाँ समय बिताया वो काफ़ी अच्छा था। तब इस सिचुएशन में जब आप घर लौट के आते हैं, आपका एक फ्रेंड पूछता है, कल तो बारिश हो रही थी, वहाँ भी बारिश हुआ था, तो तुमने वहाँ एंजॉय किया या नहीं किया? तब आप रिप्लाई करते हैं, कुल मिलाकर हमने वहाँ काफ़ी अच्छा समय बिताया। इट मीन्स दैट यहाँ पर एक फ्रेज का यूज किया जाता है कुल मिलाकर। वेल, इसको इंग्लिश में बोलते हैं all in all. It means that's more all या मोस्टली। इसका कुछ और भी हिंदी होता है, सब मिलाकर या सब कुछ मिलाकर, कहने का मतलब क्या हुआ कि उतना हंड्रेड परसेंट नहीं, फिर भी नाइन्टी फाइव परसेंट या नाइन्टी परसेंट मिला जुला के ठीक था, तो मिला जुला करके यहाँ यूज करते हैं। स्ट्रक्चर क्या होगा, सबसे पहले राइट करेंगे ऑल इन ऑल, और ऑल इन ऑल को राइट करने के बाद सेंटेंस को राइट कर देंगे जो भी टेंस में होगा। आइए एक एक करके देखते हैं। कुल मिलाकर तुम पागल हो। वेल, इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे all in all your crazy, all in all your mad. Mad भी यूज कर सकते हैं, क्रेजी यूज कीजिएगा, थोड़ा अच्छा लगेगा। नेक्स्ट सेंटेंस, कुल मिलाकर वो लालची इंसान था। वेल, इस सेंटेंस के लिए कहिएगा all in all he was a greedy man, all in all he was a greedy man, या पर्सन भी कर सकते हैं। मिला जुला कर या कुल मिलाकर आप सही कर रहे हैं। वेल, इस सेंटेंस के लिए कहेंगे all in all you are speaking right, all in all you are speaking right. इस सेंटेंस को हम लोग सेंस के हिसाब से all in all you are speaking the truth भी कर सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, कुल मिलाकर उसकी स्थिति में काफ़ी सुधार है। वेल, इस सेंटेंस के लिए कहेंगे all in all her condition is greatly improved, all in all her condition is greatly improved. Next sentence, कुल मिलाकर हमने वहाँ काफ़ी अच्छा समय बिताया। वेल, इस सेंटेंस के लिए कहेंगे all in all we had a great time there, all in all we had a great time there. एक सेंटेंस मैं आप लोग को देता हूँ, राइट कीजिए कमेंट बॉक्स में, यदि कोई गलती करेंगे तो मैं आप लोग को बता दूंगा। और कमेंट किया कीजिए, कमेंट बॉक्स आप ही लोगों के लिए है। हे दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी देख लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब बेल आइकन दिख रहा होगा उसको भी कर ले, ताकि मेरा रोज आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। Thanks for watching.